नमस्कार, मैं हूं doctor Vivek Agarwala, consultant medical oncologist and haemato oncologist, Narayana super speciality hospital Howrah और RN Tagore hospital Mukundapur में। दोस्तों, अब covid-19 का जो पैंडेमिक है काफ़ी महीनों से, साल, सा, एक साल से ऊपर हो गया, ये पैंडेमिक चल ही रहा है और अब इसको कंट्रोल करने के लिए हमारे पास covid-19 vaccine भी आ गया है। हमारे कई पेशेंट्स जो cancer का ट्रीटमेंट ले रहे हैं या पहले ले चुके हैं, वो काफ़ी उत्सुक हैं इस बारे में जानने के लिए कि वो ये vaccine ले सकते हैं कि नहीं, और कई सारे पेशेंट्स हमारे पास रोज़ ये सवाल लेके आते हैं। तो इसी के बारे में जो भी कंफ्यूजन है वो हमको क्लियर करना है एंड उसी लिए मैं आज आपके सामने प्रस्तुत हुआ हूँ। तो जो भी गवर्नमेंट ने गाइडलाइंस दी है, जो रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ हैं cancer ट्रीटमेंट के, उन्होंने जो गाइडलाइंस दिया है, अगर हम वो गाइडलाइंस को देखें तो cancer patients जो है वो covid-19 vaccine के लिए एक प्रायोरिटी है। अगर covid-19 vaccine शुरू हुआ है तो cancer patients, जिस तरह से जो पेशेंट्स, जो लोग आ, आ, अधिक उम्र के हैं या जिनको आ, कुछ आ, बीमारियां हैं जैसे सीओपीडी, जैसे डायबिटीज़, हाइपरटेंशन, हार्ट की बीमारियां, उसी तरह से जिनको cancer है वो भी एक cancer इस covid vaccine के लिए प्रायोरिटी है। हालांकि ये हो सकता है कि because उनके जो करंट ट्रीटमेंट जो वो ले रहे हैं cancer के लिए या जो उनकी करंट कंडीशन है उस वजह से covid-19 vaccine उनमें नॉर्मल पेशेंट के कंपैरिजन में कम काम करे, बट उसके बावजूद covid-19 vaccine उनके लिए प्रायोरिटी है और ना सिर्फ पेशेंट्स के लिए बट पेशेंट्स के केयर गिवर्स के लिए भी covid-19 vaccine एक प्रायोरिटी है। इसके बावजूद भी कुछ गाइडलाइंस इशू हुए हैं जो हमको ध्यान में रखना है ताकि हम covid-19 vaccine का जो एफिकेसी है वो ज़्यादा से ज़्यादा कर सकें।
तो हमको ये ध्यान में रखना है कि covid-19 Vaccine का एफिकेसी सीरियस डिजीज़ और मृत्यु प्रिवेंट करने के लिए है, लेकिन asymptomatic जो इन्फेक्शन होते हैं जिसमें covid हो जाता है लेकिन कोई सिम्टम्स नहीं होता, उस तरह के इन्फेक्शंस शायद ये covid-19 Vaccine उतना प्रिवेंट नहीं कर पाए, लेकिन मृत्यु या सीरियस बीमारी covid-19 से रिलेटेड ये covid vaccine ऑलमोस्ट 100% प्रिवेंट करेगा। अगर आपने ऑटोलॉगस बोन मैरो ट्रांसप्लांट कराया है या एलोजेनिक बोन मैरो ट्रांसप्लांट कराया है तो गाइडलाइंस कहती है कि आपको vaccine तीन महीने के अंतराल में लेना चाहिए, तीन महीने के बाद लेना चाहिए। तीन महीने के अंदर अगर आप लेंगे तो शायद ये vaccine काम नहीं करेगा। अगर आप cancer के लिए सर्जरी करा रहे हैं तो जिस दिन आपकी सर्जरी है उस दिन आप vaccine मत लीजिए, बाकी दिन आप ले सकते हैं। अगर आप cancer के लिए कुछ कीमोथेरेपी ले रहे हैं या ऐसी ट्रीटमेंट ले रहे हैं जिससे आपकी ब्लड की इम्यूनिटी कम होती है या ब्लड के जो वाइट ब्लड सेल्स कम होते हैं, तो गाइडलाइंस ये कहती हैं कि आपको vaccine आपके जब काउंट्स साइकिल में सबसे निम्न स्तर में रहते हैं उस समय नहीं लेना। जब आपके ब्लड के काउंट्स बढ़ रहे होते हैं या अभी तक गिरे नहीं होते हैं उस फेज़ में आप लीजिए, कीमोथेरेपी के उस फेज़ के उस साइकिल के उस फेज़ में लीजिए। बाकी अगर आप cancer के लिए अन्य तरह के ट्रीटमेंट ले रहे हैं जो इम्यूनिटी को या ब्लड सेल के काउंट्स को अफेक्ट नहीं करता, जैसे हार्मोनल ट्रीटमेंट या टारगेटेड ट्रीटमेंट, तो आप vaccine सेफली ले सकते हैं। अगर आप और भी कोई vaccine ले रहे हैं तो दूसरी vaccine के साथ साथ covid vaccine सेम डे मत लीजिए, उससे भी vaccine का एफिकेसी कम होगा। तो दोस्तों, आ, अगर हम सरकार की गाइडलाइंस माने तो covid vaccine के लिए कोई भी एब्सोल्यूट कॉन्ट्रा इंडिकेशन नहीं है। और अगर हम कोवैक्सीन या कोविशील्ड के बारे में पूछें तो जो पेशेंट्स जिनको cancer की बीमारी है उनके लिए जो एक्टिव एंटी cancer ट्रीटमेंट ले रहे हैं उनके लिए कोविशील्ड ज़्यादा प्रेफरेबल है, आ, क्योंकि कोवैक्सीन में जो कंपनी ने गाइडलाइंस इशू किया है उनके उनके हिसाब से जो पेशेंट्स में एक्टिव एंटी cancer ट्रीटमेंट मिल रहा है वो पेशेंट्स को वो कोवैक्सीन लेने से मना कर रहे हैं। सो कोविशील्ड ज़्यादा प्रेफरेबल है cancer patients में। सो दोस्तों, अगर हम सब, सब ये बात माने तो हम ये देख रहे हैं कि रोज़ हमारे कई सारे पेशेंट्स हैं जो सेफली एंटी cancer ट्रीटमेंट भी कंटिन्यू कर रहे हैं और covid vaccine भी ले रहे हैं। कई सारे पेशेंट्स हैं जो ट्रीटमेंट ख़त्म कर चुके हैं और आ, आराम से covid vaccine ले रहे हैं, कोई तकलीफ़ भी नहीं हो रही उनको, और अब वो कॉन्फिडेंट भी है कि covid रिलेटेड सीरियस इलनेस भी नहीं होगा।
तो मेरी आप लोगों से सभी से यही गुजारिश है कि हमको सबको मिलके covid vaccine लेना है और जल्दी से जल्दी ये कोशिश करनी है कि हमारा समाज, हमारा देश covid से मुक्त हो सके। नमस्कार, धन्यवाद।